हरे कृष्णा। कामिका एकादशी का व्रत और उसका महत्व। ब्रह्म वैवर्त पुराण में युधिष्ठिर महाराज और भगवान श्री कृष्ण के संवाद में कामिका एकादशी का महात्म वर्णित है। युधिष्ठिर महाराज ने कहा कि हे भगवान, हे केशव, आपसे मैंने देवशयनी एकादशी के बारे में सुना, कृपया आप श्रावण मास के कृष्ण पक्ष में आने वाली एकादशी का वर्णन करें। तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि हे राजन, ध्यान से सुनिए, आप बहुत पहले बहुत पहले नारद जी ने यही प्रश्न ब्रह्मा जी को पूछा था। इस तिथि को किसकी और कैसी उपासना करनी चाहिए, इस बारे में भी पूछा था। तो जगत गुरु ब्रह्मा जी ने तभी कहा कि इस एकादशी को कामिका कहा जाता है। इसके महात्म्य को श्रवण करने से वाजपेयी यज्ञ का वाजपेयी यज्ञ करने का फल मिलता है। इस तिथि को शंख, चक्र, गदा, पद्म धारण करने वाले भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। इस दिन भगवान विष्णु की उपासना करने से पवित्र स्नान जैसे कि गंगा, काशी, नैमिषारण्य, पुष्कर जैसे पवित्र स्थानों पर स्नान करने का पुण्य प्राप्त होता है। सूर्य ग्रहण के समय केदारनाथ अथवा कुरुक्षेत्र में स्नान करने वाले पुण्य से हजारों गुना अधिक पुण्य केवल कामिका एकादशी के को विष्णु जी की पूजा करने से मिलता है। जिस प्रकार कमल को पानी स्पर्श नहीं कर सकता, उसी प्रकार कामिका एकादशी करने वाले को पाप स्पर्श नहीं कर सकता। जो कोई भी तुलसी पत्र से भगवान श्री हरि की पूजा करता है, वह सभी पापों से मुक्त होता है। तुलसी के केवल दर्शन मात्र से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। तुलसी देवी को स्पर्श करने से हम पावन बन जाते हैं। उसकी प्रार्थना करने से व्यक्ति रोग मुक्त हो जाता है और उसे स्नान कराने से यमराज का मुख देखना असंभव रहता है। तथा तुलसी रोपण करने से भगवान श्री कृष्ण के साथ रहने का भाग्य प्राप्त होता है और उनके चरण कमलों पर तुलसी अर्पण करने से भक्ति प्राप्त होती है। एकादशी के दिन तुलसी महारानी को घी का दीपक और प्रणाम अर्पण करने से उससे प्राप्त होने वाले पुण्य का हिसाब करने के लिए चित्रगुप्त भी असमर्थ हैं। कामिका एकादशी का व्रत करने से भ्रूण हत्या तथा ब्रह्म हत्या जैसे महापातक से भी मुक्ति मिलती है। इस महात्म का श्रद्धा से जो भी श्रवण अथवा कथन करेगा उसे वैकुंठ की प्राप्ति होती है। ओम नमः शिवाय। हरे कृष्णा। श्री कृष्ण अर्पणम अस्तु।